मेरे अंकल ने करीब 20 साल पहले 2004 में HDFC bank के स्टॉक में इन्वेस्ट किया था। एडजस्टेड टर्म्स के हिसाब से उस टाइम ये स्टॉक 35 रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा था। इन 20 सालों में HDFC bank ने ऑलमोस्ट 203 रुपीज़ पर शेयर का dividend दिया है। इसका मतलब ये है कि मेरे अंकल को ना सिर्फ अपना इनिशियल investment वापस मिला, बल्कि HDFC ने उनके इन्वेस्टेड कैपिटल का नियरली 5 टाइम रिटर्न्स भी दिया और उम्मीद है कि आगे भी ये इसी तरह रिटर्न जनरेट करता रहेगा। मेरे अंकल ने मुझे बताया कि ये dividend उनके लिए passive income का एक अच्छा source बन गया है। इनफैक्ट वो इस स्टॉक को अपने ग्रैंड चिल्ड्रन के लिए एज लेगेसी छोड़ने का प्लान बना रहे हैं। इस स्टॉक का प्राइस अब अराउंड पंद्रह सौ रुपये है। उनका initial investment almost forty three times बढ़ गया है, क्योंकि वो पहले ही अपने लिए investment को dividends के जरिए रिकवर कर चुके हैं, इसलिए फ्यूचर में मिलने वाला कोई भी रिटर्न और dividend उनके लिए फ्री मनी की तरह होगा। वो इस investment से बहुत खुश हैं। आप भी अच्छे stocks pick करके ऐसी ग्रोथ को एक्सपीरियंस कर सकते हैं जो आपको dividend भी पे करते रहें। Hello and welcome to ET Money Hindi. आज हम dividend investing के बारे में बात करेंगे और बताएंगे कि आप अच्छे dividend stocks kaise pick कर सकते हैं। Dividend आपकी passive income का एक अच्छा source हो सकता है, इसलिए आगे हम इसी बारे में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले उन दो क्रूशियल dividend रिलेटेड metrics को समझते हैं जिनके बारे में एज अ dividend इन्वेस्टर आपको पता होना चाहिए। उसके बाद हम बात करेंगे कि आप प्रॉमिसिंग dividend stocks kaise pick कर सकते हैं, इसलिए इस video को end तक ज़रूर देखें। Dividends को क्वांटिफाई करने के लिए अक्सर dividend yield का यूज़ किया जाता है। इसे कैलकुलेट करने के लिए dividend अमाउंट को स्टॉक प्राइस से डिवाइड किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर स्टॉक प्राइस सौ रुपये है और dividend अमाउंट दो रुपये पर शेयर है तो dividend yield दो परसेंट होगा। इन अदर वर्ड्स, इसका मतलब है कि उस स्टॉक में इन्वेस्ट किए गए हर सौ रुपये पर स्टॉक ने एक साल में dividend के थ्रू दो परसेंट का रिटर्न दिया है। क्योंकि dividend yield को स्टॉक प्राइस यूज करके कैलकुलेट किया जाता है, इसका मतलब स्टॉक प्राइस चेंज होने पर यह भी चेंज हो जाएगा। And dividend yield is inversely proportional to the stock price, मतलब स्टॉक प्राइस में गिरावट आने पर यह इंक्रीज होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर स्टॉक प्राइस सौ रुपये से गिरकर अस्सी रुपये हो जाता है और पर शेयर dividend दो पर रहता है तो dividend yield दो परसेंट से इंक्रीज होकर ढाई परसेंट हो जाएगी। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि स्टॉक अब ज़्यादा अट्रैक्टिव हो गया है। ऑन the contrary, बीस परसेंट के स्टॉक प्राइस क्रैश को इन्वेस्टिगेट किया जाना चाहिए क्योंकि ये कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी और फ्यूचर dividends पर असर डाल सकता है। इसीलिए हमेशा dividend yield में सडन राइज को इन्वेस्टिगेट किया जाना चाहिए और पता करें कि क्या स्टॉक प्राइस में गिरावट इसका रीज़न है।
कई इन्वेस्टर्स को लगता है कि dividend yield से उन्हें ये पता चलता है कि कोई स्टॉक फ्यूचर में कितना dividend देगा, लेकिन ऐसा नहीं है। Dividend yield past dividend पर बेस्ड होता है। कंपनी फ्यूचर में सिमिलर, बेटर और वर्स dividend पे करेगी या नहीं, ये बिजनेस की प्रॉफिटेबिलिटी और मैनेजमेंट के डिसीजन पर डिपेंड करेगा। फिर भी dividend yield सभी stocks में dividends को कंपेयर करने का एक कन्वीनियंट तरीका है। फॉर एग्जाम्पल, 29 मई तक HDFC बैंक का dividend yield 1.27% था, वहीं ICICI बैंक का dividend yield 0.89% था। इस हिसाब से देखें तो HDFC bank ICICI bank के कंपैरिजन में हायर dividend पे कर रहा है। इसीलिए जब आप dividend के लिए इन्वेस्ट करना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहला काम जो आप कर सकते हैं वो है हाई dividend yield वाली कंपनीज को पिक करना। फॉर इंस्टेंस, BSE 500 में dividend yield के हिसाब से टॉप 5 कंपनीज आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। 29 मई 2024 तक BSE 500 कंपनीज में IDFC का dividend yield 10.4% के साथ सबसे ज़्यादा है। इसके बाद इंडियन ऑयल या IOC का नंबर आता है जिसका dividend yield 7% से ज़्यादा है, और उसके बाद BPCL है जिसका dividend yield ऑलमोस्ट 7% है। ये काफ़ी अट्रैक्टिव नंबर्स हैं और कोई भी ऐसे stocks को अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहेगा, लेकिन सिर्फ dividend yield के पीछे भागना एक गलती हो सकती है। Let's see why. चलिए IDFC को कंसिडर करते हैं जिसकी फाइनेंशियल ईयर 23 में dividend yield 10.4% थी। इन रुपीस टर्म IDFC ने 12 रुपीस पर शेयर का dividend दिया। फाइनेंशियल ईयर 23 में IDFC ने एसोसिएट कंपनी से 974 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट कमाया, जबकि उसका खुद का प्रॉफिट सिर्फ 90 करोड़ था। इसके अलावा IDFC ने डिसकंटिन्यूड ऑपरेशन से भी 3600 करोड़ रुपए का प्रॉफिट हासिल किया। इन सभी के कारण इसने फाइनेंशियल ईयर 23 में 4244 करोड़ का टोटल प्रॉफिट रिपोर्ट किया। IDFC के बम्पर प्रॉफिट के पीछे बिजनेस परफॉर्मेंस नहीं बल्कि इन एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स का कंट्रीब्यूशन था। ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स यूजुअली एक बार के लिए होते हैं और रिपीट नहीं होते। ये भी पॉसिबल है कि फाइनेंशियल ईयर 23 में हायर dividend पे आउट भी इन वन ऑफ गेन्स की वजह से हुआ हो, इसीलिए ऐसे dividend पे आउट्स के रिपीट होने की भी उम्मीद नहीं है। इनफैक्ट अगर कोई IDFC की dividend हिस्ट्री देखे तो इसमें प्राउड होने लायक कुछ भी नहीं है। IDFC ने फाइनेंशियल ईयर 22 और फाइनेंशियल ईयर 21 में कोई dividend नहीं दिया। फाइनेंशियल ईयर 20 में dividend 3.15 रुपीज़ पर शेयर था और फिर फाइनेंशियल ईयर 19 में कोई dividend नहीं मिला। इसलिए लास्ट 5 फाइनेंशियल ईयर्स में से इसने 3 में कोई dividend नहीं दिया। इसके अलावा इसने फाइनेंशियल ईयर 19, 20 और 21 में लॉस रिपोर्ट किया। लॉस में रहने वाली कोई कंपनी अक्सर dividend पे नहीं करती। All in all, IDFC super high dividend yield can be quite deceptive. ये सुपीरियर dividend पेइंग कैपेबिलिटी को इंडिकेट नहीं करता, इसीलिए सिर्फ dividend yield के बेसिस पर investment डिसीजन लेना सही नहीं है। You should always look beyond dividend yield. चलिए अब dividend yield के दूसरे एस्पेक्ट को एक्सप्लोर करते हैं। Dividend yield को हमेशा स्टॉक प्राइस मूवमेंट के साथ जोड़कर देखा जाना चाहिए। Let me explain.
बीएसई 500 में टॉप 10 dividend पेयर्स की लिस्ट में दूसरी कंपनी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन या आईओसी है। इसका dividend yield 7 परसेंट से ज़्यादा है। चलिए आईओसी की dividend हिस्ट्री पर एक नज़र डालें। पहली बात जो हमने नोटिस की वो ये है कि dividends फ्लक्चुएट हुए हैं और ये आईओसी के बिजनेस की साइकिल नेचर की वजह से हुआ है। Oil marketing companies price rise को लेकर वल्नरेबल होती हैं क्योंकि इससे उनके ग्रॉस रिफाइनिंग मार्जिन्स कम हो जाते हैं। Now being a PSU, IOC को हायर प्राइसेस का बर्डन कस्टमर्स पर डालना मुश्किल हो रहा है क्योंकि ऑयल प्राइसेस एक पॉलिटिकल इशू भी है। लेकिन ये एक एस्पेक्ट है, हम यहाँ स्टॉक प्राइस मूवमेंट को लेकर ज़्यादा कंसर्न है। 29 मई 2024 तक पिछले पाँच सालों में आईओसी स्टॉक अबाउट 9 परसेंट पर एनम अप्रिशिएट हुआ है, which is not bad. Dividends के साथ साथ आपका टोटल रिटर्न भी डबल डिजिट में रहेगा। लेकिन अगर आप पिछले सात सालों में देखें तो रिटर्न 2.18 परसेंट पर एनम हो जाता है। मतलब आईओसी का स्टॉक अभी भी उसी लेवल के आसपास है जो सात साल पहले था। टेबल देखकर पता चलता है कि इस स्टॉक ने ज़्यादा रिटर्न्स पिछले एक साल में ही दिए हैं क्योंकि इंडियन मार्केट्स में तेजी आई है। पिछले एक साल में आईओसी का स्टॉक अबाउट 83 परसेंट बढ़ा है। तो बात सिंपल है, अगर आपका एम dividend है तो ऐसे में आप स्टॉक प्राइस की वजह से अपना पैसा ना खोएं, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो आपका dividend नलीफाई हो जाएगा। और क्योंकि स्टॉक प्राइस में मूवमेंट काफ़ी तेज़ होता है, इसीलिए इस वजह से नेट लॉस भी हो सकता है। मेरे अंकल का एक्सपीरियंस याद है ना, उनके पास जो एचडीएफसी बैंक का स्टॉक है उसने dividend देने के अलावा उनकी कैपिटल को भी 43 टाइम्स बढ़ा दिया है। एक dividend इन्वेस्टर को इसी तरह का एक्सपीरियंस हासिल करने की कोशिश करनी चाहिए। तो ये थी dividend यील्ड से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट बातें। आइए अब दूसरे प्रोमिनेंट dividend मेट्रिक पर एक नज़र डालें, dividend payout ratio. Dividend payout ratio net profit का वो शेयर है जिसे कोई कंपनी एज dividend डिस्ट्रीब्यूट करती है। फॉर इंस्टेंस, अगर किसी कंपनी ने एक साल में हजार करोड़ का प्रॉफिट कमाया और वो सौ करोड़ एज dividend डिस्ट्रीब्यूट करती है तो dividend-payout ratio 10 परसेंट होगा। Unlike dividend yield, dividend payout ratio काफ़ी कांस्टेंट रहता है क्योंकि ये नॉन मार्केट लिंक मैट्रिक्स पर बेस्ड है। Dividend और नेट प्रॉफिट दोनों ही बिजनेस मैट्रिक्स हैं और इसीलिए dividend-payout ratio तभी चेंज होगा जब अगला प्रॉफिट या dividend फिगर अनाउंस किया जाएगा। आपकी स्क्रीन पर 10 लार्जेस्ट लिस्टेड कंपनीज के dividend-payout ratios और उनके dividend यील्ड्स नजर आ रहे हैं। इस टेबल से हमें कुछ इंटरेस्टिंग बातें पता चलती हैं। इंडिया की लार्जेस्ट लिस्टेड कंपनी रिलायंस ने अपने प्रॉफिट का 10 परसेंट से भी कम एज dividend डिस्ट्रीब्यूट किया है। इसका dividend yield 0.31 परसेंट है, जो काफ़ी कम है। वहीं दूसरी तरफ हिंदुस्तान यूनिलीवर है जिसने अपने प्रॉफिट का 96 परसेंट डिस्ट्रीब्यूट किया है। Dividend यील्ड के मामले में कंपनी भले ही कुछ खास नज़र आ रही है, लेकिन dividend-payout ratio के मामले में कंपनी स्टार है। आईटीसी का dividend यील्ड और dividend पेआउट दोनों ही हाई हैं।
और फिर भारती एयरटेल है जिसका dividend yield सिर्फ 0.29% है, लेकिन dividend-payout ratio 60% से ज़्यादा है। लेकिन यहाँ एक सवाल मन में उठता है, क्या बहुत ज़्यादा पे आउट रेशो बुरी चीज़ है? After all it it indicates that एक कंपनी अपने प्रॉफिट का बड़ा हिस्सा एज dividend दे रही है, जिस वजह से सिर्फ थोड़ा प्रॉफिट ही वापस बिजनेस में लगाया जा रहा है। इससे बिजनेस की स्टेबिलिटी पर भी असर पड़ सकता है। वेल, ये एक वैलिड पॉइंट है और in fact large pay out ratio एक प्रॉब्लम हो सकती है। हाउएवर, ये बिजनेस के नेचर पर भी डिपेंड करता है। फॉर इंस्टेंस, हिंदुस्तान यूनिलीवर और आईटीसी दोनों स्टेबल एफएमसीजी कंपनीज हैं जो पहले ही लार्ज स्केल पर पहुंच चुकी हैं। जब ऐसी कंपनीज अपने प्रॉफिट का बड़ा शेयर पे आउट करती हैं तो ये चिंता करने की बात नहीं है। On the other hand, Bharti Airtel के बिजनेस का कैपिटल हंग्री नेचर देखते हुए ऑलमोस्ट 62% का पे आउट रेशो हायर साइड पर हो सकता है। दो से ज़्यादा के high debt to equity ratio के साथ dividend देना एक्चुअली भारती एयरटेल पर डेट का बर्डन बढ़ा सकता है। On the other hand, ITC और Hindustan Unilever almost debt free companies हैं। ऐसी कंपनीज भी हैं जिनका पे आउट रेशो 100% से ज़्यादा है। इसका मतलब है कि इन कंपनीज ने अपने प्रॉफिट से ज़्यादा dividend पे किया है। आपकी स्क्रीन पर नजर आ रही हैं 10 लार्जेस्ट कंपनीज जिनका dividend-payout ratio 100% से ज़्यादा है। वेदांता इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है। ये हाई dividend देने के लिए जाना जाता है। आइए पिछले 5 सालों के इसके dividend पेआउट्स पर एक नज़र डालते हैं। वेदांता ने फाइनेंशियल ईयर 23 के लिए dividend के तौर पर 101.5 रुपीज़ पर शेयर पे किया था। वहीं फाइनेंशियल ईयर 22 में ये अमाउंट 45 रुपीज़ था। इसके हाई dividend पेआउट का एक सोर्स वो dividend हो सकता है जो कंपनी को अपनी सब्सिडरी हिंदुस्तान जिंक से मिलता है। हिंदुस्तान जिंक वेदांता का क्राउन ज्वेल है और इसने बड़ा प्रॉफिट जनरेट किया है। इसका फाइनेंशियल ईयर 23 में नेट प्रॉफिट 10,511 करोड़ रहा। लेकिन अगर हम वेदांता का डेट टू इक्विटी रेशो देखें तो ये फाइनेंशियल ईयर 22 में 0.98 था, जो फाइनेंशियल ईयर 23 में बढ़कर 2.04 हो गया है। इवन हिंदुस्तान जिंक का debt to equity ratio financial year 22 में 0.09 से बढ़कर फाइनेंशियल ईयर 23 में 0.94 हो गया है। Has the debt increased? Well, yes. दोनों कंपनीज के शेयर होल्डर फंड्स में भी गिरावट आई है। इसके अलावा वेदांता ने हिंदुस्तान जिंक में अपना पूरा स्टेक प्लेज कर दिया है और वेदांता में प्रमोटर्स का स्टेक भी प्लेज्ड है। अगर आप प्लेजिंग के बारे में नहीं जानते तो आपको बता दें कि इसका सीधा मतलब है पैसे जोड़ने के लिए शेयर्स गिरवी रखना। इसीलिए जहां एक ओर वेदांता हाई dividend दे रही है, वहीं दूसरी ओर इसका कैपिटल स्ट्रक्चर वीक होता नजर आ रहा है। क्या ये शेयर होल्डर्स के फंड्स को एज dividends पे कर रही है और फिर ज़्यादा डेट रेज करके डेफिसिट को कॉम्पनसेट कर रही है? और क्योंकि इस dividend का एक बड़ा हिस्सा प्रमोटर्स के पास जाएगा तो क्या ये कॉर्पोरेट गवर्नेंस इशू हो सकता है? प्रमोटर्स ने अपना स्टेक भी गिरवी रख दिया है और ये भी चिंता की बात है। वेल, I am sure कि इसके लिए एक काउंटर व्यू पॉइंट होना चाहिए, लेकिन हम वेदांता के हाई dividend से कॉशियस ज़रूर रहेंगे। आप इस बारे में क्या सोचते हैं हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।
मैं यहाँ ये कहना चाह रही हूँ कि अगर पे आउट रेशो अल्ट्रा हाई है तो ये पता लगाने की कोशिश करें कि ऐसा क्यों है। लगातार बहुत ज़्यादा पे आउट रेशो ना सिर्फ अनसस्टेनेबल है बल्कि ये कंपनी में कुछ गड़बड़ होने का इंडिकेशन भी हो सकता है। इसके अलावा अगर किसी कंपनी का पे आउट रेशो बहुत कम है तो प्रॉबेबली वो बहुत अच्छा dividend स्टॉक नहीं है, इसलिए एज अ dividend इन्वेस्टर कोई भी ऐसे स्टॉक को अवॉइड कर सकता है। चलिए अब अच्छे dividend stocks pick करने के लिए dividends के बारे में अब तक जो बातें हमने समझी हैं उनका यूज़ करें। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलें ताकि आपको हमारी सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिल सके। तो किसी स्टॉक को dividend के लिए खरीदने का डिसीजन लेने से पहले आपको उसमें क्या देखना चाहिए, इस वीडियो में हमने जो सीखा उसके हिसाब से हम एक framework सजेस्ट कर रहे हैं। हम इस framework पर बेस्ड कुछ stocks भी मेंशन करेंगे, लेकिन ऐसा करने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, ये framework और stocks हमारी रिकमेंडेशंस नहीं हैं। इसका ऑब्जेक्टिव सिर्फ ये बताना है कि आप dividend stocks कैसे pick कर सकते हैं और आपको किन मेट्रिक्स को चेक करना चाहिए। अगर आप किसी स्टॉक में इंटरेस्टेड हैं या अगर आप खुद का framework यूज़ करने का डिसाइड करते हैं तो please exercise your due diligence और अपनी खुद की रिसर्च ज़रूर करें। Okay, so here's the framework. सबसे पहली बात, कंपनी प्रॉफिटेबल होनी चाहिए और समय के साथ उसका प्रॉफिट बढ़ना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि समय के साथ बढ़ता प्रॉफिट हायर dividend में बदल जाएगा। प्रॉफिट लगातार बढ़ने के लिए रेवेन्यू ग्रोथ का सपोर्ट भी मिलना चाहिए ताकि समय के साथ रेवेन्यू भी बढ़ सके। मान लीजिए कि पाँच साल का रेवेन्यू और प्रॉफिट ग्रोथ रिस्पेक्टिवली 8% और 12% से ज़्यादा है। सेकंड, dividend-payout ratio भी हाई होना चाहिए लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, ये बहुत कम भी नहीं होना चाहिए। चलिए इसे 25% से ज़्यादा लेकिन 100% से कम मान लेते हैं। आप dividend yield को एक सर्टन नंबर भी कंसिडर कर सकते हैं ताकि आपको dividend के साइज़ का भी अंदाज़ा हो सके। चलिए dividend yield को 1% मान लेते हैं। लेकिन अगर dividend का साइज़ आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी नहीं है और आपके लिए बस पे आउट रेशो काफ़ी है तो आप इस क्राइटेरिया को छोड़ सकते हैं। थर्ड, कंपनी की बुक्स पर ज़्यादा डेट नहीं होना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट है ताकि इंटरेस्ट की वजह से डिस्ट्रीब्यूट होने वाला सरप्लस कम ना हो जाए। चलिए मान लेते हैं कि डेट टू इक्विटी रेशो एक से कम है। ध्यान दें कि ये मैट्रिक ज़्यादातर फाइनेंस कंपनीज को नॉकआउट कर देंगे क्योंकि उनके बिजनेस नेचर को देखते हुए उनके debt to equity ratios high होते हैं। फाइनेंस कंपनीज के लिए डेट टू इक्विटी एक इररेलेवेंट मैट्रिक होता है, इसलिए अगर आप भी फाइनेंस स्टॉक सेलेक्ट करना चाहते हैं तो इस मैट्रिक का यूज़ ना करें, लेकिन नॉन फाइनेंस stocks के लिए डेट लेवल्स इंडिविजुअली चेक करें।
फोर्थ, स्टॉक प्राइस भी विद टाइम ग्रो करना चाहिए। मान लीजिए ऑन एन एवरेज 12 परसेंट पर एनम है। इससे ये पता चलता है कि आप स्टॉक प्राइस के ज़रिए पैसा नहीं गंवा रहे हैं, वहीं आप dividend के ज़रिए पैसा कमा भी रहे हैं। फिफ्थ, गुड क्वालिटी इंश्योर करने के लिए इक्विटी या आरओई पर एवरेज रिटर्न 15 परसेंट या इससे ज़्यादा होना चाहिए। सिक्स्थ, बहुत छोटी कंपनीज को हटाने के लिए सिर्फ उन कंपनीज को कंसिडर करें जिनका मार्केट कैप 1000 करोड़ से ज़्यादा है। जब हमने इन क्राइटेरिया को अप्लाई किया तो हमें 25 कंपनीज मिली। आप इस लिस्ट को डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं और इन stocks पर रिसर्च करना शुरू कर सकते हैं। लेकिन रिसर्च करने से पहले उनमें इन्वेस्ट करने से बचें। जब आप उन पर रिसर्च करें तो इन बातों का ख्याल रखें। फर्स्ट, रेवेन्यू और प्रॉफिट कंसिस्टेंटली कितना इंक्रीज हुआ है, क्या उनमें सीक्वेंशियली ग्रोथ हुई है या ग्रोथ एरेटिक रही है। आप चाहेंगे कि रेवेन्यू और प्रॉफिट इवन मैनर में इंक्रीज हो ताकि dividend पे आउट भी यूनिफॉर्म रहे। सेकंड, dividend हिस्ट्री चेक करें। क्या कंपनी ने रेगुलरली dividend पे किया है या क्या इसने अपने dividend को बार बार डिसकंटिन्यू किया है। इसके अलावा dividend pay out ratio evaluate करने की कोशिश करें। चेक करें कि क्या ये यूनिफॉर्म रही है या ये फ्लक्चुएट हुई है। आप चाहेंगे कि कंपनी रेगुलरली dividend पे करे और समय के साथ अपने dividend-payout ratio को मेंटेन रखे या इंक्रीज करे। Third, price to earnings ratio जैसे रेलिवेंट मेट्रिक का यूज़ करके वैल्यूएशंस को इवैल्यूएट करने की कोशिश करें। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप ओवर वैल्यूड स्टॉक खरीदते हैं तो किसी भी नेगेटिव डेवलपमेंट के चलते स्टीप करेक्शन हो सकती है। जैसा कि हमने देखा, अगर आप स्टॉक प्राइस करेक्शन की वजह से पैसा गंवाते हैं तो स्टॉक के dividend से मिलने वाला गेन नलीफाई हो सकता है। यही नहीं, आपको नेट लॉस भी हो सकता है। चलिए अब इस पोर्टफोलियो से passive income कमाने के बारे में बात करते हैं। तो 25 स्टॉक के इस पोर्टफोलियो का मीडियन dividend yield 1.40% है। इसका मतलब ये है कि अगर आप इस पोर्टफोलियो में 10 लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो आपको फर्स्ट ईयर में लगभग 14,000 का dividend मिल सकता है। मैंने मिल सकता है इसीलिए कहा क्योंकि फ्यूचर dividend कंपनी के प्रॉफिट और मैनेजमेंट के डिसीजन पर डिपेंड करता है। लेकिन 14,000 रुपये यह अमाउंट ज़्यादा नहीं है, है ना? बिल्कुल, लेकिन जब आप stocks पोर्टफोलियो से इनकम डिराइव करने के बारे में सोचते हैं तो आपको यही एक्सपेक्ट करना चाहिए। पोर्टफोलियो लेवल पर अराउंड वन परसेंट यील्ड काफ़ी अच्छी मानी जाती है। और याद रखिए, स्टॉक dividend भी आपको स्लैब रेट पर टैक्सेबल है। ऑफ कोर्स हायर पे आउट के लिए आप अपना investment इंक्रीज कर सकते हैं। फॉर इंस्टेंस, इन कंपनीज में इन्वेस्ट किए गए एक करोड़ रुपए से पहले साल में करीब 1.4 लाख रुपीस जनरेट हो सकते हैं। लेकिन रियल मैजिक तब होता है जब आप इन कंपनीज में लॉन्ग टर्म तक इन्वेस्टेड रहते हैं।
जैसे जैसे उनका प्रॉफिट बढ़ेगा वैसे वैसे उनका dividend भी बढ़ेगा और आपका dividend अमाउंट भी विद इन टाइम बेटर हो जाएगा। ठीक ऐसे ही मेरे अंकल के साथ हुआ। इसलिए dividend के थ्रू स्टॉक से passive income कमाने के लिए आपको अच्छे dividend stocks pick करने चाहिए और उन्हें लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहिए। इस बीच टाइम टू टाइम कंपनी की प्रोग्रेस भी चेक करते रहें और लेस डिजर्विंग stocks को बेहतर स्टॉक से रिप्लेस करते रहें। ऐसी कई वेबसाइट्स हैं जो कंपनीज के बारे में फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती हैं। और आज इस video में बस इतना ही। I will be back soon with another insightful analysis. Don't forget to like, share and comment. Take care.
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.